नवश्कार दोस्तों मैं हूँ सुनील आपके अपने यूट्यूब चैनल सुनील काउफार्मिंग में आपका हर्दिक स्वागत है आज मैं पहुंचा हूँ चर्की दादरी का पूरी पहाड़ी गउशाला तो आप पीछे देख सकते हैं पहाड़ी देख सकते हैं बहुत ही बड़ी और नीचे आप गउशाला देख सकते हैं और इधर महराजजी को भी देख सकते हैं काफी अच्छा गउश्क यहाँ पर उज्जे देखनी को मिला बहुत ही बैतरीन तो काफी भारी मातरा में करीबन 700 के करीबन यहां पर देशी गमच है तो आप देख सकते हैं ववस्था बहुत ही अच्छी है यहां पर निचे बालू, मिट्टी के कूप आप देख सकते हैं जो की गाईों के लिए नैचुरल गद्दे का जो काम करते हैं तो यह देखिए बहुत ही सुन्दर है एक से एक तो इधर भी आप देख सकते हैं यह देखिए मेल काप यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्यादा तर जो आपको गोमच मिलेगा वो है देशी गोमच ही है हर्याणा और थार पारकर नसल तो पहाड के नीचे बहुती सुन्दर भव्या गउशाला करीबन करीबन साथ सो के आसपास गाई इन्होंने बताई और नने काफ आप देख सकते हैं संद्या का समय है मिलकिंग हो रही है तो ज्यादा अंदर मैं नहीं जाऊंगा इदर भी देख सकते हैं आप गउशाला के अंदर और ऊपर देख सकते हैं घंबे के उपर यह देखिए मोर बैठा हुआ करीबन करीबन दोस्तों के आसपास मोर यहां पर राष्टे पक्षी देखने को मिले हैं और इदर आप मंदिर देख सकते हैं वहां पर दोना है तो कभी भी दादरी अगर कोई भाई आए तो इस गउशाला में जरूरा करके जाएं कपूर की पहाड़ी यह देखे मोर की आवाज भी आप सुन सकते हैं आपर नात संपरदाय की गउशाला कपूर की पाड़ी जी बहुत बढ़िया इदर महाराजी को भी देख सकते हैं अ पाड़ेश महाराजी जी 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 हां हां वामी चलेंगे एक बार इधर में इप्रके दर्सम जरूरा आपको कर्वाने चाहूंगा कि देखिए किस तरह से मौरों को लाती हैं खाना यह देखिए अब बहुत ही बहतरी इंग उशाला किस तरह से मौर को दाना चुका के लाया जा रहा है जिन्दकी का अगर आनंद आपको लेना चाहा रहे हैं तो जरूर यहां पर एक बार आएं और कुछ दिन रहे करके जरूर जाएं कि अधर दोना देख सकते हैं आप बारे निश कि देखिए बहुत ही सुन्दर है कि गायों के बीच दिन भर रहते हैं कि अधर जा रहे हैं बहुत ही स्खिन है कि देख सकते हैं वहां भी मौट कि अधर के उपर बैठे आप देख सकते हैं दो मौट और पानी का तलाब यहां पर दिख सकते हैं कि मंदीर कि अधर महराच्य को अश्रम करते हैं तो इधर देख सकते हैं यह पहाड़ी बहुत ही बड़ी और पेड़ पोदे काफी ज्यादा मात्रा में और इनके बीचों बीच आप देख सकते हैं मौर यह देखिए और इधर आप डॉक्टर सुमीत कप्तान सिंग नंबरदार और नेपिर स्पेशलिस्ट वावा जी जी बिल्कुल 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 देखते हैं जैसे गायों के उपर किस परकार का कारी हो रहा हैं बिल्कुल बिल्कुल लेकिन यहां तो अचानक लोक यह दूसरी गौशला के अंदर जा रहे थे यह अक्समात ही अचानक होने की वज़े से वाक्य में बहुत अच्छी है यहां पर एक अम ने यह देखिए कि जो बाबा हैं सब भी वही मिल्किंग का काम कर रहे हैं वहीं कर रहे हैं सारे बाबाजी मिल्कुल बाहर जो सफाई क है यह बृतन का काम है कोई आम आदमी नहीं है आपर कोई सपेशल करते हैं करें लगें लगें फाल ग्रवें अच्छी जी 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 और मिल्किंग की जो बालति बरके ढरन कैने अन दूध में लाझ ज्वह का बहुत जादा आ हैं और निचे बालू मिट्टी चाल में और जे बहुत है काफी शांती इतना बड़ी अंदर शह मैसूस हो रही है यहां पर आकर के और यह देखिए मौर देखिए आप गउशाला के अंदर लुग ज़्या था होग जादा मात्रा में यह देखिए यह देख सकते हैं आप प्राकर्तिक की गोद में बिल्कुल पहाड एक तरफ गाएं मैं एक बात मौनता हूं इसमिल भाई संजय नहीं कि अगर अगर कि अगर के अंदरा मोर भी देख सकते हैं काफी ज्यादा मात्रा में यहां पर राष्टे पक्षी मोर को देख सकते हैं आप बहुत ज्यादा मात्रा में और काफी यह देख ते पीछे पाहडी देख सकते हैं आप बहुत ही बड़ी है उदर से उपर से उत्ते हुए मैंगेट यह आदक है मतों अन्मेकसिं आजए मंगेट हैं कि यहां पर देख सकते हैं जयकारे लगाती हुई तो बहुती ज्यादा मात्रा में यहां पर लोग पहुंचते हैं और बहुती थोड़े अभी शाम हो चुकी है कि अध़ियू देख सकते हैं यह अधे अधर लिए अधे बिल्कुल उपर हैं कि एक और मंदिल वह देखी है बहुती खुड़ सुर्थ दौशाला है कि यहां से बहुत सरदा लुआ रहे हैं यहां पर भी आजपास के गाहों से बहुत सरदा लुआ रहे हैं जैकारा लगाते हुए तो यह अपने इसमें अनाज की ट्रॉली है पर देखा जैसे आपने वहां देखा तो वहां पर भी खर्बूजे बहुत जमात्रा में लेकर आये थे कोई क्रेड़े ज्यादा लेकर आ रहा है कोई कुछ लेकर आ रहा है तो बहुत अच्छा असनम डगाई है और शांती कितनी है यहां पर रही है और बदाएं नम्र दस अ काफी दिनों में देखने के बाद मिलें बाइजी जैसे बच्पनमा हमारे वहां चार सो कम से कम होंगे जमा पर एक व्रक्ष के आसपास आजू बाजू वहां देखिया जैसे मंदिर में जो जहां पर आवन का आवन यूग है वहां पर आज से मोर्गो दाना खिला रहे थे हां हां वह भी देखा बड़ी असकून विला देख करके और पूरी गउशाला के अंदर जो आपा ने यह चीज देखी यहां पर भी बाबा खुद काम कर रहे हैं सारे जो यहां पर यहां नाथ संपरदाय के जो हैं लोग वो ट्रेनिंग ले रहे हैं किसल से बिल्कुल हां इन्होंने जैसे बताया देखो अचानव का हा आ गए एक दम बढ़ी है दर्शन हो गए वह बढ़ी दर्शन हो गे और बहुत यह लग रहे है सब देख के अ पाडी के उपर भी बैदेख सकते हो आव देखो सामने जैसे मंदीर है पाडी के प्रभी बहुत यह कुदु अनिल वाई तक्रीबन जो नात्व मूदाय के बाबा जी है माय जो सभी के द्रवारा कारिय किया जारह वहब है को यह say यहां पर ऐसा मेह सायो है जैसे लेबर यह आपकर बाव आधर आभ रहं संद्ण cozy जैसा हम देखते हैं कि जो आश्रम हते हैं वहां पर आराम करते हैं अरिंग जये चप्टटे बहुत ज़दा मात्राय में करते हैं यहां पर जो बाबा हैसे वह सरधय डालु है जो हमके हैं सवासर्थबाव कया हुअắm मेरा को आप नहों अगरा manifestus मंतली के हिसाफ कारीय करवारे हैं एक सर्ता के कारीय सब्सक्राइब कर रहे हैं सभी है ठीक फोर इधर भी आप देख सकते हैं एक और में आपको दिखाना चाहूंगा कि अंधेरा काफी हो चुका है माफी चांगोप्स के लिए क्योंकि हम लेट यहां पर पहुंचे हैं और मोर की आवाज आप सुन सकते हैं कि अधेश महाराजी कि अधेश यह देखिया बहुत ही भव्य है मंदिल यहां पर देखिया बहुत है अंदर जो अलगल टीवी देखिश के लिए तो इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों जो हमारे भारत की धरती है तो इस पर जो सादू संतों का जो सदियों से हमारे उपर उपकार है तो उसको हम कभी बुला नहीं सकते कहीं भी आप जाओगे तो कहीं गवशाला है कहीं कुछ है कहीं कुछ है तो कोई भी आस्रम में आप जाते हो तो वहां पर आपको गाएं मिलती है या पुरानी कोई भी चिजें हमें जीवित मिलती है तो उनका हम तैय दिल से धन्यवाद जरूर करना चाहेंगे सादू संतो कर